दोस्तों, computer पर कभी-कभी एक common problem आ सकता है, हम यहाँ पर प्रिंट निकलने जाते हैं, तो यहाँ पर हमें legal size का paper size होता है, वो printer में नहीं दिखाता है, ठीक है, यहाँ पर खाली 5 से 6 option आपको मिलेंगे, आप यहाँ पर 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 भी आपको limited ही option आपको मिलेंगे, तो यहाँ पर control panel को खोल ले ला है अपनी computer का, control panel खोलोगे, तो उसके बाद आपको जाना है hardware and sound में, इसके बाद दोस्तों, आपको यहाँ पर प्रिंटर, device and printer पर क्लिक कर लेना है, जैसे आप device and printer पर क्लिक करोगे, तो जितने भी devices आपके machine में इंस्टाले, वो यहाँ पर आ जाएंगे, जो भी आपका printer है, उस printer पर आपको right click करना है, और right click करने के बाद यहाँ पी कुछ options आएंगे, उसमें से आपको printer properties जो है, इसको select कर लेना है, printer properties पर क्लिक करने के बाद आपको advanced का एक option यहाँ पर मिल जाएगा, उस advanced के option पर क्लिक किजे, और दोस्तों यहाँ पे drivers नाम से आ यहाँ पर miss कर जाते हैं, तो आपको proper driver से इनको ले लेना है, ठीक है, एक वाले number पर जो driver थे वो यहाँ पर automatic ले आ चुक है, तो वो नहीं मुझे चाहिए ते, इसलिए मैंने यहाँ पर मेरा Ipsom को printer है, इसमें से driver मैंने चूज कर लिया है, अब इतना करने के बाद दोस्तो जब भी option नहीं आ रहेते हैं, वो सभी के सभी option यहाँ पर आ जाएगे, इसमें से आप कोई भी option चूज कर सकते हो, और अपने problem को, अपने परिशानी को दूर कर सकते हो, तो दोस्तो इस प्रकार से आप समय में अपने यहाँ पी printer में आने वाला जो problem है, इसको solve कर सकते हैं, तो दोस्तो इस प्रकार के और technical के ट्रीज देखने के लिए, होटसप के ट्रीज देखने के लिए चैनल को subscribe कीजिए, वीडियो को like और share कर दीजिए, दोस्तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए, नमस्कार.